हरिओम प्यारे दर्शकों, प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का the Knowledge Guru के यूट्यूब चैनल पर। आज है भयंकर सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल 2024। इस वीडियो में जानेंगे ग्रहण की टाइमिंग, सूतक का सही समय भारत में इतने बजे ग्रहण लगेगा, भारत में कहां-कहां दिखाई देगा यह ग्रहण, जानेंगे संपूर्ण जानकारी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि यह जानकारी सभी को प्राप्त हो सके। तो आज लगेगा साल का पहला सूर्य ग्रहण, भारत पर प्रभाव और सूतक काल का समय। वैदिक ज्योतिष के अनुसार सूर्य और चंद्र ग्रहण समय समय पर पड़ते हैं, जिसका प्रभाव मानव जीवन और पृथ्वी पर पड़ता है। आपको बता दें कि साल का पहला सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल को पड़ने जा रहा है। यह ग्रहण अमावस्या तिथि को रात नौ बजकर बारह मिनट से शुरू होकर एक बजकर पच्चीस मिनट तक रहने वाला है। वहीं आपको बता दें कि 8 अप्रैल को लगने वाला यह सूर्य ग्रहण 50 वर्षों बाद सबसे लंबा सूर्य ग्रहण होगा। अब जान लेते हैं सूर्य ग्रहण की टाइमिंग क्या है। तो भारतीय समय के अनुसार यह सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल को रात नौ बजकर बारह मिनट से 9 अप्रैल को देर रात दो बजकर बाईस मिनट तक रहने वाला है। सूर्य ग्रहण की कुल अवधि 5 घंटे 10 मिनट की होगी। सूर्य ग्रहण का सूतक काल कब होगा शुरू? आपको बता दें भारत में सूर्य ग्रहण तो अदृश्य रहेगा, इसलिए सूतक काल भी मान नहीं होंगे। वैसे सूर्य ग्रहण का सूतक काल ग्रहण के समय से 12 घंटे पहले लगता है। साथ ही सूतक काल में किसी भी तरह के शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। आपको बता दें अगर सूतक काल की टाइमिंग की बात की जाए तो सूतक काल सुबह नौ बजकर बारह मिनट से शुरू हो जाएगा। तो सूर्य ग्रहण भारत में कहाँ कहाँ दिखेगा? आपको बता दें यह सूर्य ग्रहण भारत में दृश्यमान नहीं होगा। साथ ही इन देशों में यह सूर्य ग्रहण दिखाई देगा। तो सूर्य ग्रहण को पश्चिमी यूरोप, अटलांटिक, आर्कटिक, मैक्सिको, उत्तरी अमेरिका, कनाडा, मध्य अमेरिका, दक्षिण अमेरिका, इंग्लैंड के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में और आयरलैंड में देखा जा सकेगा। और इस सूर्य ग्रहण का प्रभाव भारत में क्या पड़ने वाला है? वैदिक ज्योतिष के अनुसार 8 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण भारत में नहीं दिखेगा, इसलिए यहाँ ना तो सूतक काल के नियम लागू होंगे, ना ही पूजा पाठ पर पाबंदी नहीं होगी। और सूर्य ग्रहण इन राशियों को शुभ रहेगा। वैदिक पंचांग के अनुसार 8 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण वृषभ, मकर, सिंह, तुला, वृश्चिक और कुंभ राशि वालों के लिए बहुत शुभ रहने वाला है। इन लोगों को आकस्मिक धन लाभ हो सकता है। वहीं सोमवती अमावस्या के दिन सूर्य ग्रहण का यह संयोग बन रहा है। वैदिक पंचांग के अनुसार साल का पहला सूर्य ग्रहण चैत्र अमावस्या तिथि के दिन लगने जा रहा है। इस दिन सोमवार होने के कारण इसे सोमवती अमावस्या के नाम से जाना जाएगा। तो ये है अहम जानकारी।